कोरोना की दूसरी लहड ने ना सिर्फ बिहार में बलकी देश भर में तबाही का मंजर ला दिया है लोग त्राहिमाम कर रहे हैं लागातार संकर्मित मरीजों की संख्या बढ़ते जा रही है संकर्वन से मरने वालों की संख्या में भी तेजी से व्रिधी हो रही है ऐसे में बिहार के निती सरकार सवालों से घड़ी है कि अस्पतालों में न बेड है, न वेंटिलेटर है, न अक्सिजन सिलिंडर है और ऐसे में कैसे कोरोना से जंग जीता जा सकेगा लेकिन इस बीच व्रेवो फार्मा के चेर्मेन राकेस पांडे मोतिहारी के सदरस्पताल पहुँचे हैं यह तस्विर आपको दिखा रहे हैं मोतिहारी सदरस्पताल के तस्विरे जहां ब्रेवो फाउंडेशन वा ब्रेवो फार्मा के चेर्मैन राकेस पांडे पहुँचे हैं राकेस पांडे ने अधिकारियों से बाचीत भी की है केर इंडिया और स्वास्त विभाक के अधिकारियों के साथ बाचीत भी के और इस्क्लूसिब तस्विरे आपको टुड़े भी हार्विज पर दिखा रहे हैं मोतिहारी सदरस्पताल के तस्विरे जहां ब्रेवो फार्मा के चेर्मैन राकेस पांडे पहुँचे हैं केर इंडिया एवं जिला स्वास्त समीती के पदाधिकारियों के साथ राकेस पांडे ने बैठक भी की है चर्चा भी की है कोवीड महामारी में मरीजों के उपचार के लिए ब्रेवो फांडेशन के द्वारा सरकार के साथ मिलकर क्या सहयों किया जा सकता है इन तमाम बातों को लेकर चर्चा हुई है इस्क्रूसिफ तस्विरे आपको टुडे विहारी पर दिखा रहे हैं मोतिहारी सदरस्पताल की ये तस्विरे है जहां व्रेवो फार्मा की चेयर्मेन राकेस पांडे पहुँचे है आपको बता दें कि राकेस पांडे की कंपनी व्रेवो फार्मा लंदन सहीद दुनिया क साथ देशों में कैंसर जैसी गंभीर विमारियों पर रिसर्च करती है और राकेस पांडे बिहार के मोतिहारी के मूल निवासी है वो आज पहुँचे मोतिहारी के सदरस्पताल और वहां की तस्विर आपको दिखा रहे हैं राकेस पांडे ने भरोसा दिलाया है कि वो सरकार को मदद करने को तयार हैं और साथ ही उन्होंने बैठक की है केर इंडिया और जिलास्वास समिती के अधिकारियों के साथ और जो बड़ी चर्चा हुई है आपको बता दे कि मरीजों के उपचार में सरकार के साथ मिलकर व्रे व्रेवोव फाउंडेशन वा व्रेवोवर्मा के चेयरमैन राकेश पांडे राकेश पांडे ने कोवीड वार्डो का भी दोरह किया। पांडेने